पाणिनि के बारे में आज हम बात करेंगे कि पाणिनि कौन थे, क्या क्या किया इन्होंने। पाणिनि जो थे वो संस्कृत भाषा को उद्भव अद्भुत व्याकरण का उपहार देने वाले पाणिनि का जन्म सालातुरी ग्राम वर्तमान लाहौर पाकिस्तान में अटक के समीप में हुआ था। ये जो पाणिनि थे वो व्याकरण की रचना की थी संस्कृत भाषा की। इनका जो जन्म है उन्हें इन्हें सालातुरी भी कहा जाता है, क्यों? क्योंकि इनका जन्म जो पाकिस्तान के अटक सालातुरी ग्राम में हुआ था, इसलिए पतंजलि ने इन्हें प्रायः सालातुरी कहा है। पतंजलि ने इनका जो नाम रखा है पाणिनि का, सालातुरी है। इनकी माता का नाम दाक्षी दाक्षी था। ये दाक्षी पुत्र भी कहे गए हैं, क्यों? क्योंकि इनकी माता का नाम था दाक्षी। कथा सरित सागर के अनुसार ये वर्ष नामक आचार्य के शिष्य थे। वर्ष एक आचार्य थे, उन्हीं के शिष्य के तौर पे इन्हें जाना जाता है। पाणिनि का काल 500 ईस्वी पूर्व में अधिसंख्यक विद्वानों ने माना है, किंतु कुछ लोग जो हैं 700 से 600 ईस्वी पूर्व के बीच रखने के पक्षधर हैं। डॉक्टर वेल वलकर एक राइटर हैं फॉरेन के, इसी मत को प्रवर्तक थे, इसी मत के प्रवर्तक थे कि इनका जो काल रचना है, समय है, वो 700 से 600 ईस्वी तक है। पाणिनि ने संभवतः जाम्बवतीजय काव्य भी लिखा है। उन्होंने एक काव्य लिखा है जाम्बवतीजय। पाणिनि का योगदान क्या क्या है उसको ध्यान देते हैं। मेन चीज़ क्या है कि पाणिनि का योगदान की बात करें जो है, पाणिनि योगदान क्या क्या दिया इन्होंने, तो संस्कृत व्याकरण शास्त्र में पाणिनि का योगदान अमर है। इन्होंने ऐसी चीज़ दी है जो आज तक संस्कृत व्याकरण में मेन और मूल तत्व बन के रह गया है। मूल तत्व अगर जहाँ पर हम संस्कृत की बात करें वहाँ पाणिनि का व्याकरण जो है शास्त्र बहुत ही महत्वपूर्ण है। उन्होंने जो अष्टाध्यायी दिया है, अष्टाध्यायी इनकी कृति है, अष्टाध्यायी लिखा है वो <clears throat> इसकी वजह से इनके संस्कृत व्याकरण शास्त्र में पाणिनि का योगदान अमर है। इनका व्याकरण प्रस्थान संस्कृत व्याकरण के सभी दस उपलब्ध प्रख्यानों में व्यापकता, गंभीरता एवं स्वीकार्यता के कारण अग्रणी है। इतना स्वीकार है कि वो अग्रणी माना जाता है। लौकिक संस्कृत के साथ वैदिक भाषा की तुलना एवं उनके शब्दों का सूक्ष्म विवेचन इनके व्याकरण में विशिष्ट है। इन्होंने शब्दों का जो सूक्ष्म विवेचन किया है, परफेक्ट चीज़ें बताई गई, जैसे मैं बता रहा हूँ थोड़ी थोड़ी चीज़ें, इसी तरह इन्होंने अष्टाध्यायी में बहुत ही मस्त महत्वपूर्ण चीज़ें लिखी हैं। शब्दों के सूक्ष्म विवेचन के व्याकरण के विशिष्टता है। अपनी अख्यात कृति, इन्होंने जो कृति रचना की है वह अष्टाध्यायी की की है, उसमें इन्होंने तीन हजार नौ सौ अठहत्तर सूक्तों तथा चौदह प्रत्याहार सूक्तों के द्वारा तत्कालिक भाषा का जैसा सर्वेक्षण किया है वैसा किसी भाषा के किसी ग्रंथ में नहीं है। मतलब कि इन्होंने जो चीज़ उसमें लिखी है और सर्वेक्षण करने के लिए बना दी है, ऐसा किसी भी ग्रंथ में नहीं है। प्रत्येक अध्याय को चार चार पादों में व्यक्त किया गया है। इन्होंने जो अध्याय है उन्होंने उसको चार चार भागों में व्यक्त किया है कि जिससे सरलता से जो भी पढ़े उसे समझ आ सके। चौदह प्रत्याहार का यूज किया है और तीन हजार नौ सौ अठहत्तर सूक्तों का प्रयोग किया है इन्होंने।
चार चार अध्यायों में हर भाग को इन्होंने विभक्त किया है, विभाजन किया है। विषयों का क्रम प्रकरणों के अनुसार अपीत परिचित प्रचलित भाषा के पदों का विवेचन देने वाली कृति है। मतलब जो हर भाषा, मतलब हर एक चीज का जो इन्होंने मतलब विवरण देने वाले की, उसका वर्णन करने वाली चीज इन्होंने उसमें रखी है। लोक तथा वेद में व्यवहृत प्रत्येक पद के प्रत्येक अक्षर की व्याख्या करना इनका लक्ष्य था कि यार जितनी चीज़ें हैं कि जो लोग को समझ में नहीं आता, हर एक चीज़ का परफेक्ट चीज़ लिखा है इन्होंने। और लक्ष्य इनका यही था कि हर शब्द की व्याख्या इसमें की जाए और उन्होंने किया है। इनका योगदान संस्कृत साहित्य में बहुत महत्वपूर्ण है। पाणिनि का जो है, पाणिनि का अष्टाध्यायी जो इनकी कृति है, ध्यान रखना। <clears throat> पाणिनि की कृति यह जो है वो है अष्टाध्यायी। हाँ, तो वही कहने का मतलब संस्कृत भाषा को अद्भुत व्याकरण का उपहार देने वाले पाणिनि हैं। इनका जन्म जो होता है सालातुरी ग्राम में हुआ है, पाकिस्तान में के समीप में। इनकी माता का नाम दाक्षी था, दाक्षी पृथ्वी कहे गए हैं। <clears throat> पाणिनि का काल 500 ईस्वी के अधिसंख्यक लोग मानते हैं, पर 600-700 ईस्वी पूर्व के बीच में रखा गया। मैं बता रहा हूँ कि क्या क्या चीज़ें हुई थी। अन्य व्याकरण संप्रदाय जहाँ भाषा की ऊपरी रूपरेखा तक ही सीमित है, जो कृतियाँ हैं ऊपरी रेखा तक सीमित, पाणिनि तत्र अर्थ पक्ष अर्थात दर्शन का भी विवेचन करता है। इस प्रकार एक महत्वपूर्ण प्रस्थान के प्रवर्तक पाणिनि का अद्भुत योगदान है। पाणिनि जो है बहुत ही महत्वपूर्ण योगदान, उन्होंने व्याकरण को एक नया निर्माण दिया है, नव चेतना दी है, इन्होंने जागृत की है। तो बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी का पढ़ने के बारे में पढ़ने के लिए, सुनने के लिए। अब पेपर में भाई यही चीज़ लिखना होता है, घुमा फिरा के आप कहानी बना के लिख सकते हैं, आराम से नंबर मिल जाएंगे। Thank you, thank you so much.